बुधवार से मध्य प्रदेश की सोलहवीं विधानसभा का दूसरा सत्र शुरू होने जा रहा है। यह सत्र काफी अहम है क्योंकि इस सत्र में सरकार अपना अनुपूरक बजट भी पेश करने वाली है। सात से लेकर 19 फरवरी तक विधानसभा की कार्यवाही चलने का अनुमान है। सत्र को लेकर विधानसभा में तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर भी आज विधानसभा पहुंचे थे। सत्र को लेकर किस तरह की तैयारियां हैं, विधायकों ने अब तक कितने प्रश्न लगाए हैं और सुरक्षा व्यवस्था में क्या बदलाव किए गए हैं, इसे लेकर प्रमुख सचिव एपी सिंह से बातचीत की न्यूज स्टेट संवाददाता नीलम गुर्वे ने।
सात फरवरी से मध्य प्रदेश विधानसभा का सत्र शुरू होने जा रहा है। सात से लेकर उन्नीस फरवरी तक यह सत्र चलेगा। इसे लेकर किस तरह की तैयारियां हैं, इस वक्त हमारे साथ है विधानसभा के प्रमुख सचिव एपी सिंह जी, हम उनसे ही जानेंगे। सर, दो दिन ही बचे हैं सत्र शुरू होने में, किस तरह की इस बार तैयारियां रखी गई हैं?
देखिए, जैसा आपने कहा कि ये सात तारीख से प्रारंभ हो रहा है सत्र और 19 फरवरी तक चलेगा, तो विधानसभा सचिवालय पूरी तरह से तैयारी में व्यस्त है और तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। इसमें बहुत महत्वपूर्ण सत्र है क्योंकि इसमें बजट भी आएगा, हालाँकि लेखानुदान लेंगे वो, अनुपूरक बजट भी आएगा और कोई विधेयक होंगे वो आएंगे और माननीय सदस्यों के प्रश्न और जो भी जनहित के विषय उठाने की सूचनाएं होंगी वो ली जाएंगी।
सर, प्रश्न की अगर हम बात करें तो अभी तक क्या कुछ प्रश्न आ चुके, मतलब कितने प्रश्न आ चुके हैं ऑनलाइन, क्योंकि सारा कुछ काम अब हो रहा है?
प्रश्न अभी 2300 से अधिक प्रश्न हमारे पास प्राप्त हो चुके हैं और जिसमें से ज़्यादातर प्रश्न ऑनलाइन आए हैं, 1340 करीब ऑनलाइन आए हैं और नौ सौ तिरसठ जो है ऑफलाइन सदस्यों द्वारा दिए गए हैं। तो काफ़ी संख्या में प्रश्न आए हैं, उनके सतत कार्रवाई चल रही है, हम विभागों को भेज रहे हैं, विभागों की जानकारी आएंगी, संकलन करके उसकी हम प्रश्नोत्तरी तैयार करेंगे।
सर, इस बार नए विधायकों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, कितना उत्साह उनमें दिख रहा है? क्या नए विधायकों की तरफ से प्रश्न लगाए गए हैं इस बार ज़्यादा संख्या में?
देखिए, प्रश्न सभी की तरफ से लगाए गए हैं और नए विधायक भी काफ़ी मात्रा में प्रश्न लगा रहे हैं और अभी प्रबोधन कार्यक्रम हुआ था, उसका भी असर उनके ऊपर रहेगा, तो निश्चित तौर पर विधानसभा अच्छी चलेगी।
सर, पिछले बार की जब विधानसभा थी शीतकालीन, उस समय सुरक्षा को लेकर के काफ़ी ज़्यादा व्यवस्थाओं में बदलाव किया गया था, क्योंकि संसद में हमने देखा था हमला हुआ था। इस बार क्या कोई बदलाव किया गया है या सुरक्षा को लेकर के किस तरह से कड़ी निगरानी रखी जाएगी?
देखिए, सुरक्षा व्यवस्था पूरी पूर्व की तरह चाक चाक चौबंद रखी हुई है और हमने समीक्षा भी उसकी कर ली है और इसके संबंध में अभी उन्होंने मॉक ड्रिल भी की थी, जो हमारे सुरक्षा के अधिकारी और जिम्मेदार हैं लोग हैं। तो इस तरह से पूरी सुरक्षा व्यवस्था कड़ी रखी जाएगी ताकि सुरक्षित ढंग से विधानसभा की कार्रवाई संचालित हो सके। लेकिन परिसर में चूँकि माननीय सदस्यों को उनके जो साथ आएंगे उनकी पूरी जांच के साथ उनके पूरा प्रवेश पत्र या उनका परिचय पत्र की जांच के बाद ही उनको प्रवेश दिया जाएगा।
बिल्कुल, तो जैसा कि हमें प्रमुख सचिव ने बताया कि सुरक्षा से लेकर हर एक जो व्यवस्था होती है वो पूरी कर ली गई है और 7 फरवरी से विधानसभा का ये सत्र भी शुरू होने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट प्रदीप के साथ नीलम गुर्वे, न्यूज़ स्टेट भोपाल।